Hello everyone, myself Pankaj और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ALIMENTARY CANAL OF FISHES के बारे में। ALIMENTARY CANAL के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं और हर्बीवोरस और कार्निवोरस फिशेज में ALIMENTARY CANAL में क्या-क्या मेजर डिफरेंस होता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं। बेसिकली ALIMENTARY CANAL क्या है, तो वो पैसेज जिससे फूड पास कर रहा है माउथ से लेकर के एनस तक में। ठीक है, तो इसमें क्या-क्या पार्ट्स आ जाते हैं, तो माउथ आ जाता है, बकल कैविटी आ जाता है, फेरिंग्स आ जाता है, ओइसोफेगस आ जाते हैं, stomach, small intestine, large intestine जिसमें कि रेक्टम और एनस पोर्शन। ठीक है, फिर आ जाता है अगर ALIMENTARY CANAL की बात करें तो ALIMENTARY CANAL दो पार्ट में डिवाइडेड है, एंटीरियर पार्ट और पोस्टीरियर पार्ट। ठीक है, एंड एंटीरियर पार्ट में क्या आ जाता है, एंटीरियर पार्ट मतलब आगे वाले पार्ट जिसमें कि माउथ, बकल कैविटी और फेरिंग्स आ जाता है। पोस्टीरियर पार्ट में क्या आ जाते हैं, फोरगट, मिडगट और हाइंडगट। ठीक है, अब ये बोला जाता है कि जो एंटीरियर पार्ट होते हैं वो बेसिकली वॉलेंट्री स्ट्राइटेड मसल्स के होते हैं, मतलब कि ऐसे मसल्स जिनका कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन सेल्फ कंट्रोल में हो, हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, और जो पोस्टीरियर पार्ट के होते हैं, ALIMENTARY CANAL के जो पोस्टीरियर पार्ट है वो इनवॉलेंट्री स्मूथ मसल्स के बने होते हैं, मतलब ऐसे मसल्स जिनका कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन कंट्रोल नहीं हो सकता हम लोग से। ठीक है, वो अपने हिसाब से ही मूव करते हैं, बेसिकली नर्व, नर्व्स के कंट्रोल से मूव करते हैं। ठीक है, अब आते हैं पहले पार्ट पे, एंटीरियर पार्ट के एलिमेंट्री, एंटीरियर ALIMENTARY CANAL के पहले पार्ट पे माउथ। ठीक है, माउथ फिशेज में थ्री तरह के होते हैं। ठीक है, तीन तरह के होते हैं, basically superior mouth, terminal mouth और इंफीरियर माउथ। ठीक है, अगर हम लोग आईएमसी की एग्जांपल समझे, मतलब इंडियन मेजर कार्प से, तो उसमें कटला सुपीरियर माउथ होता है, सरफेस फीडर है। ठीक है, रोहू टर्मिनल माउथ होता है, कॉलमनर फीडर है, और जो मृगल है वो बॉटम फीडर है और उसमें उस पर इंफीरियर माउथ होता है। ठीक है, अब एक और बात समझते हैं यहाँ पे, जो सुपीरियर माउथ होता है तो इनको सुपीरियर माउथ कैसे हुआ, तो देखिए इसमें क्या होता है कि सुपीरियर माउथ के केस में जो लोअर जॉ होता है वो ज़्यादा प्रोट्रूडेड होता है as compare to upper jaw. Upper jaw come protruded out होता है और लोअर जॉ ज़्यादा प्रोट्रूडेड आउट होता है। इसी का जस्ट उल्टा होता है इंफीरियर माउथ में, उसमें क्या होता है कि जो अपर जॉ होता है वो ज़्यादा प्रोट्रूडेड रहता है as compare to lower jaw. ठीक है, और टर्मिनल के केस में दोनों ही सेम लेंथ पे प्रोट्रूडेड रहते हैं। ठीक है, इसलिए वो टर्मिनल माउथ है। ठीक है, अब आते हैं टीथ पे। तो टीथ का बेसिकली ज़्यादातर मॉडिफिकेशन जो देखा गया है वो कार्निवोरस फिशेज में देखा गया है कि उनमें टीथ शार्प रहते हैं। ठीक है, बहुत ही, अ, स्पाइन लाइक शार्प रहेंगे, तो क्योंकि उनको उनकी हैबिट प्रेडेटरी है, प्रे पे फीड करना है, तो इसलिए उनके टीथ शार्प होने चाहिए, तभी वो कट कर पाएंगे उन प्रे को। प्रे के जो भी उनका जो स्किन होगा उसको कट करने के लिए उन्हें शार्प टीथ जरूरत पड़ती है। लेकिन जो साइप्रिनॉइड्स के केस में ऐसे टीथ का मॉडिफिकेशन देखा गया उनको बोलते हैं फेरेंजियल टीथ। ठीक है, उनके केस में ट्रू टीथ नहीं देखा गया बल्कि फेरेंजियल टीथ देखा गया, जो कि समवॉट फेरेंजियल आर्चेस के पास लोकेटेड होता है, अबव और below the pharyngeal arch. Pharyngeal arch या फिर अदर टर्म में उसको हम लोग गिल आर्च भी बोल सकते हैं। गिल आर्चेस के पास लोकेटेड होते हैं फेरेंजियल टीथ। ठीक है, तो फेरेंजियल टीथ का काम क्या होता है? क्रशिंग और ग्राइंडिंग का काम करता है बेसिकली फेरेंजियल टीथ, ओके। जो काम गिजर्ड करता है वही काम ये फेरेंजियल टीथ जो अपर पोर्शन में, एंटीरियर पोर्शन में लोकेट होके करता है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग बकल कैविटी, फेरिंग्स और गिल रेकर्स की बात करेंगे। हम लोग माउथ की बात किए, माउथ में आ गया आपके टीथ की बात हो गई, सुपीरियर एंड और माउथ के टाइप्स की बात हो गई। अब आते हैं बकल कैविटी, फेरिंग्स और गिल रेकर्स, ठीक है। तो माउथ के बाद जब फूड आगे बढ़ा तो बकल कैविटी के पास पहुंचा, ठीक है। फिश के केस में बकल कैविटी और फेरिंग्स के बीच में डिस्टिंग्विश करना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। और ऑर्गेनिज्म होगा तो डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, लेकिन फिश के केस में इसका डिस्टिंक्शन बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। इसलिए इसको हम लोग एक कॉमन टर्म में बोलते हैं, बकोफेरिंग्स बोलते हैं, ठीक है। और इसका गिल रेकर्स है, ठीक है। तो इस यहाँ पे कुछ कुछ टेस्ट बड्स लोकेटेड होते ही हैं बकोफेरिंग्स रीजन में भी, और परफोरेशन ऑफ गिल स्लिट्स देखा गया है। ये डायग्राम मैं जूम करके दिखाऊंगा अगर, तो आप देख सकते हैं ये जो रेड रेड फाइब्रस स्ट्रक्चर है ये गिल फिलामेंट्स है, ठीक है। गिल फिलामेंट्स का काम होता है गैसेस एक्सचेंज, ठीक है। और ये गिल आर्चेस लोकेटेड है यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसके जस्ट आगे वाला पोर्शन गिल रेकर्स है। Gill rakers basically filter feeding mechanism में हेल्प करता है, या अगर फिल्टर फीडिंग मैकेनिज्म में नहीं भी हेल्प कर रहा हो तो इसका गिल रेकर्स का काम बेसिकली गिल फिलामेंट को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। किससे प्रोटेक्ट कर रहा है? तो जो भी आउटवर्ड इन्वायरमेंट से जो फिश जो भी चीज़ स्वेलो कर रही है उससे प्रोटेक्ट करता है गिल फिलामेंट्स को, क्योंकि गिल फिलामेंट्स बहुत ही मेन पार्ट है फिश की बॉडी का, क्योंकि वो गैस एक्सचेंज एक्सचेंज में हेल्प कर रहा है। तो गिल रेकर्स बेसिकली इसीलिए फिल्टर फीडिंग मैकेनिज्म में हेल्प करता है। जिन हर्बीवोरस फिशेस के केस हर्बीवोरस फिशेस के केस में ये filter feeding mechanism sieve like structure होता है, ये क्या करता है कि ये वाटर को अंदर आने देता है और जो फूड पार्टिकल होते हैं उनको ये बकोफेरिंग्स रीजन में ही छोड़ देता है, ठीक है, ताकि ये आगे की तरफ बढ़ सके और वाटर को अंदर परकुलेट करवाता है ताकि वहाँ से रेस्पिरेशन हो सके, ठीक है। आप इस डायग्राम में देखिए, फूड यहाँ से एंटर करता है, ठीक है, माउथ माउथ से एंटर किया, ठीक है, यहाँ पे जॉ पे टीथ लगे हुए हैं, ठीक है, ओरल कैविटी में गया जो कि बकल कैविटी है, ठीक है, यह यहाँ पे फेरिंग्स और ये बकल रीजन आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, इसलिए बकोफेरिंग्स रीजन बोला जाता है कॉमनली, ठीक है। ये गिल है, आप आगे वाला पोर्शन देखिए, यहाँ पे गिल रेकर्स है, फिर ये आपको गिल फिलामेंट दिख रहे हैं, बीच में गिल आर्चेस लगे हुए हैं, ठीक है, और यहाँ पे फेरेंजियल टीथ लोकेटेड है जो कि मैं बोल रहा था गिल आर्चेस के पास लोकेटेड होते हैं, ठीक है। बेसिकली ये मतलब गिल वाले रीजन के पीछे बिलो द गिल आर्चेस, ठीक है, फेरेंजियल टीथ लोकेटेड है, और ये फूड यहाँ से फर्दर आगे बढ़ता है, ओइसोफेगस से होते हुए स्टमक तक पहुँचता है, ठीक है। यहाँ पे स्फिंटर लगे हुए हैं, ठीक है, जो कि कार्डिक स्फिंटर और पाइलोरिक स्फिंटर होते हैं आगे जाके, ठीक है। अब आते हैं हर्बीवोरस और कार्निवोरस में क्या क्या मॉडिफिकेशन होते हैं उसकी बात कर लेते हैं। तो अभी बेसिकली बात चल रही है बकोफेरिंग्स रीजन की। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे बेसिकली जो गिल रेकर होते हैं वो हर्बीवोरस के केस में फिल्टर फीडिंग मैकेनिज्म शो करते हैं, ठीक है। ब्रॉड सीव लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, they are broad sieve like structure. ये क्या करता है कि वाटर को अंदर परकुलेट करने देता है, क्योंकि वाटर का रोल क्या है, गैसेस एक्सचेंज में हेल्प करेगा, क्योंकि वाटर में ही सारे ऑक्सीजन के जा रहा है फ्लो करके, ठीक है। और जो फूड पार्टिकल होगा उसको बकोफेरिंग्स रीजन में छोड़ देगा ताकि वो आगे बढ़ सके और डाइजेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो सके, ठीक है। कार्निवोरस फिशेज में क्या होते हैं कि ये देखिए हार्ड और स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर होता है ये, ठीक है, तीत जैसा स्ट्रक्चर, बहुत ही बड़े बड़े होंगे ये गिल रेकर्स। क्यों? क्योंकि ये प्रीडेटरी हैबिट है, तो अंदर भी जाके ये थोड़ा इनका पियर्सिंग में हेल्प कर सके, इसलिए इनकी कार्निवोरस फिशेज में ये मॉडिफिकेशन होती है, ठीक है।
अब आते हैं ओइसोफेगस पे, ठीक है। जब फूड माउथ से एंटर किया, बकोफेरिंग से पास किया, उसके बाद पहुंचा ओइसोफेगस रीजन में, ठीक है। ओइसोफेगस रीजन में कुछ कुछ टेस्ट बड्स लोकेटेड होते हैं, ठीक है। म्यूकस सिक्रेटिंग सेल होते हैं ताकि उस जगह को हमेशा म्यूकस वहाँ पे सिक्रेट होता रहे, ताकि ईजी पैसेज अलाउ करे फूड को, ठीक है। और हर्बीवोरस के केस में, ठीक है, हर्बीवोरस फिशेस जो कि प्लांट्स और जो भी तुम हमारे प्लैंकटॉन्स पे फीड कर रही हैं, ठीक है, वहाँ पे ये शॉर्ट और नैरो ट्यूब होती है। ओइसोफेगस शॉर्ट एंड नैरो होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिल्कुल ध्यान सुनिएगा। हर्बीवोरस फिशेस के केस में ओइसोफेगस शॉर्ट एंड नैरो होता है। फॉर एग्जांपल रोहू, पुंटियस सराना एंड साइप्रिनस कार्पियो, मतलब कॉमन कार्प, ठीक है। और कार्निवोरस फिशेस, फिशेस के केस में ये लार्ज और डिस्टेंसिबल, स्ट्रेचेबल होता है और लार्ज होता है। क्यों? क्योंकि प्रीडेटरी हैबिट है, बहुत बड़े बड़े साइज के प्रे अंदर जा रहे हैं, ठीक है, तो ये उनके जो ओइसोफेगस है वो डिस्टेंसिबल है, स्ट्रेचेबल है, ताकि वो एडजस्ट कर सके, जो प्रे का मूवमेंट है उसको एडजस्ट कर सके, ठीक है। और यहाँ पे एग्जाम्पल है वालागु अट्टू और हेट्रोपनिस्टस फॉसिलिस सिंगी, ठीक है। अब आगे आते हैं स्टमक पोर्शन पे, ठीक है। तो स्टमक भी similarly as compare to oesophagus, ठीक है। स्टमक जो होता है वो हर्बीवोरस के केस में मतलब या तो नहीं होगा या होगा भी तो बहुत ही स्मॉल होगा, ठीक है, डिमिनिश साइज का होता है, ठीक है। या तो मॉडिफिकेशन देखा गया है कि इंटेस्टाइन में एक, अ, बल्ब जैसा स्ट्रक्चर, मतलब फोल्डेड स्ट्रक्चर, सर्कुलर स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग इंटेस्टाइनल बल्ब बोलते हैं, वो मॉडिफिकेशन होता है हर्बीवोरस के केस में। लेकिन कार्निवोरस के केस में जो स्टमक है वो लार्ज साइज के होंगे, ठीक है, और थिक वॉल्ड होंगे ताकि वो प्रे को होल्ड कर सके ज़्यादा समय के लिए, डाइजेशन में हेल्प होगा उनके लिए, ठीक है। लेकिन हर्बीवोरस के केस में ऐसा कुछ नहीं होता, वो बेसिकली ओइसोफेगस भी छोटा होता है और स्टमक पोर्शन नहीं देखा जाता है, नहीं देखा गया है, और सीधा वो इंटेस्टाइन में चला जाता है फूड, ठीक है। ताकि और जो भी हर्बीवोरस के केस में डाइजेशन होगा वो इंटेस्टाइन रीजन में होगा, स्टमक रीजन नहीं होता है, ठीक है। इसका एक मॉडिफिकेशन देखा गया है कि स्वेलन पोर्शन होता है इंटेस्टाइन का, जिसको हम लोग इंटेस्टाइनल बल्ब बोलते हैं, ठीक है। और ट्रू स्टमक जो होता है वो कार्निवोरस फिश में होता है, ठीक है, और हर्बीवोरस फिशेज में स्टमक एब्सेंट होते हैं, ठीक है। फिर आते हैं एक और मॉडिफिकेशन जो देखा गया है वो हिल्सा में और गुड़िसा छापरा में देखा गया है कि स्टमक का एक मॉडिफिकेशन है कि वो गिजर्ड शेप में होता है, गिजर्ड लाइक होते हैं, ठीक है। आपने दूसरे ऑर्गेनिज्म में देखा गिजर्ड सुना होगा, उसका काम बेसिकली क्या होता है कि ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग का काम होता है, ठीक है। यहाँ पे ट्राइचुरेशन जो दिया है वो मतलब कि बहुत ही पीसेज में कन्वर्ट कर देता है, एकदम माइन्यूट पार्टिकल्स में कन्वर्ट कर देता है फूड पार्टिकल्स को, ठीक है। तो ये गिजर्ड का काम होता है। ये गिजर्ड में मॉडिफिकेशन होता है कि इसमें तो हिल्सा हिल्सा और गुड़िसा चापरा में होता है, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड। अब आते हैं, बात करते हैं इंटेस्टाइनल पोर्शन पे आ गया ये, ठीक है। इंटेस्टाइनल पोर्शन की बात किया तो इंटेस्टाइन एज यूजुअल वहाँ पे आपका सरफेस एरिया बढ़ाने के लिए छोटे छोटे villi like structure, finger like out outgrowth होते हैं, माइक्रोविलाई प्रेजेंट होता है जो कि सरफेस एरिया बढ़ाता है। सरफेस एरिया क्यों बढ़ाना है? ताकि जो हो फूड का एब्जॉर्प्शन हो सके, ठीक है। और ये एक्सेसरी फूड रिजर्वर का काम कर रहा होता है, ठीक है। हर्बीवोरस के केस में इंटेस्टाइन ही सब कुछ है, ठीक है, हर्बीवोरस के केस में। और कार्निवोरस के केस में इंटेस्टाइन छोटा होता है, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी उसका डाइजेशन प्रोसेस हाफ कंप्लीट हो, थ्री फोर्थ कंप्लीट हो चुका है कार्निवोरस फिशेस का। और हर्बीवोरस फिशेस का जो मेन डाइजेशन है वो एक्चुअली इंटेस्टाइन में होना है, तो इसलिए हर्बीवोरस के केस में इंटेस्टाइन बहुत बड़ा होता है, ठीक है।
और यहाँ पे ये माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती है जो कि सरफेस एरिया को बढ़ाने का काम करता है, ठीक है, पाइलोरिक सीका, ठीक है। अब आते हैं बात करते हैं एंटीरियर मोस्ट पोर्शन जो इंटेस्टाइन का होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया और पोस्टीरियर पार्ट लार्ज इंटेस्टाइन हो गया, ठीक है। इसमें बेसिकली डक्ट्स आते हैं कहाँ कहाँ से, तो लीवर और पैनक्रियाज से, जहाँ से सारे एंजाइमेटिक रिएक्शन एंजाइम सिक्रेट होते हैं जो कि एंजाइम हेल्प करते हैं आपके डाइजेशन प्रोसेस में, ठीक है। क्लियर कट डिमार्केशन नहीं देखा गया स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन का फिश के केस में, ठीक है। और कार्निवोरस फिशेज में आप देख सकते हैं इंटेस्टाइन बहुत ही छोटा है, ठीक है, और वहीं हर्बीवोरस फिशेज में इंटेस्टाइन का लेंथ आप देख सकते हैं बहुत बड़ा है, ठीक है। क्यों बड़ा है? क्योंकि ये बेसिकली जो ये प्लांट मटेरियल खा रहे हैं इनके अंदर सेलुलोज इंजेस्ट कर रहा है, सेलुलोज का डाइजेशन पॉसिबल नहीं है आपका ओइसोफेगस और स्टमक रीजन से, इसलिए बेसिकली इंटेस्टाइन रीजन बड़ा है ताकि वहाँ पे आराम से सेलुलोज का डाइजेशन हो सके, ठीक है। जबकि कार्निवोरस फिशेज जो, जो भी फीड कर रही है वो आपका स्टमक में ही होल्ड करता है, वहाँ से भी डाइजेशन हो जाएगा और इंटेस्टाइन में थोड़ा देर भी रहेगा तो डाइजेशन हो जाता है आसानी से, ठीक है। तो कार्निवोरस के केस में आप देख सकते हैं वालागुअट्टू मिस्टर सिंघाला, ठीक है, और हर्बीवोरस के केस में ये हो गया। फिर आते हैं रेक्टम पोर्शन, लास्ट पार्ट जो इंटेस्टाइन का है वो रेक्टम हो गया, इजीली डिस्टिंग्विशेबल नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जांपल टेट्राडॉन के केस में यहाँ पे एक रेक्टल वॉल भी लगा होता है जिससे हम लोग इसे डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, लेकिन बाकी फिशेज में ये डिस्टिंग्विशेबल नहीं है, ठीक है। पफर फिशेज में ये डिस्टिंग्विशेबल है क्योंकि रेक्टल वॉल वगैरह होता है वहाँ पे, ठीक है। कंक्लूजन यही था कि अब देख इसको कंक्लूड करते हैं हम लोग, तो इसका कंक्लूजन यही होगा कि ALIMENTARY CANAL हम लोग समझ गए, एक पैसेज था, ठीक है। और ALIMENTARY CANAL के पार्ट्स क्या क्या थे, तो माउथ से स्टार्ट हुआ था, माउथ, बकल कैविटी, फेरिंग्स, ठीक है। फिर आपका आता है ओसोफेगस, स्टमक, इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन में दो, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट फिशेस का हम लोग देखा कि कैसे कैसे मॉडिफिकेशन होता है उनके फीडिंग हैबिट्स के बेसिस पे, ठीक है। फॉर एग्जांपल हर्बीवोरस फिशेस के केस में आपने देखा कि उनके जो वो फूड पार्टिकल एंटर किया तो सीव लाइक मैकेनिज्म था उनके गिल रेकर्स के पास, ठीक है। क्यों? ताकि उस फूड पार्टिकल को बकोफेरिंग्स रीजन में ही रहने दे और जो वाटर है उसको परकुलेट करवाए गिल से ताकि गैसेस एक्सचेंज हो सके गिल फिलामेंट में, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने बात किया था जो हर कार्निवोरस फिशेस थी उनका जो गिल रेकर था उसका बहुत टीथ लाइक जैसा मॉडिफिकेशन था, ठीक है। उसके बाद आगे की बात हुई थी तो ओइसोफेगस जो कि हर्बीवोरस फिशेज में बहुत ही स्मॉल होते हैं, ठीक है, और नैरो होते हैं, लेकिन कार्निवोरस फिशेज में लार्ज और डिस्टेंसिबल होते हैं, ठीक है। स्टमक की बात करें तो हर्बीवोरस के केस में स्मॉल स्टमक या फिर मतलब स्टमक होता ही नहीं, मतलब डिमिनिश साइज़ के होते हैं, या फिर उसका जो अलग अलग मॉडिफिकेशन देखा गया क्या क्या था, तो इंटेस्टाइनल बल्ब का मॉडिफिकेशन देखा गया था, फिर गिजर्ड का मॉडिफिकेशन देखा गया था, ठीक है। फिर आगे आप बात करें अगर हम लोग तो हर कार्निवोरस के केस में देखा गया कि जो इनका स्टमक है वो लार्ज साइज़ का होता है, थिक वॉल्ड होता है, ताकि वो जो भी प्रे गया उसको थोड़ा देर के लिए होल्ड कर सके और डाइजेशन में हेल्प हो सके, ठीक है। इंटेस्टाइन की बात करें तो कार्निवोरस में स्मॉल इंटेस्टाइन होता है, ठीक है, और हर्बीवोरस के केस में लार्ज इंटेस्टाइन होता है क्योंकि वो प्लांट मटेरियल फीड किए तो बेसिकली उनके अंदर सेलुलोज होगा, तो सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए इंटेस्टाइन में फूड जाता है, ठीक है। ये था, ये ओवरऑल कंक्लूजन था।
ओके, थैंक यू। और हाँ, अपकमिंग लेक्चर जो अगला मेरा टॉपिक होगा वो सॉइल एंड वाटर केमिस्ट्री से रिलेटेड होगा। और वीडियो से रिलेटेड कोई भी सजेशन हो या कोई रिकमेंडेशन हो, आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। And keep sharing. Thank you.